दोस्तों जैसा कि आपको मालूम है कि पिछले दिनों सेना द्वारा कई राजियों के आयारों की ओपन भरती रैलियों को स्थगित किया गया है वही स्पोर्ट्स और रिलेशन से संबंधित युवाओं के लिए यहां एक अच्छी खबर है क्योंकि कल नाशिक में सेना की एक बड़ी यूनिट है क्वाटर कोटा भरती रैली का आयोजन शुरू होने जा रहा है और इसके लिए सेंटर द्वारा पूरी तैयारियां भी कर ली गई है जिसके तहर भरती स्थल पर रैली के हर दिन के सेड्यूल और अन्य जानकारियों को जारी कर दिया गया है दोस्तो 18 दिसंबर तक चलने वाली इस भरती रैली में सैनिक जनरल ड्यूटी, टेक्निकल और ट्रेट्समेन जैसे पदू के लिए देश के विभिन राजियों के सैन्य आश्रित नौजवानों को अपनी किस्मत आजमाने का मौका मिलने वाला है लेकिन शुरू के दो दिन ओपन कैटगरी के अंतरगर, स्पोर्ट्स और म्यूजिसियन से संबंधित युवा भी इस भरती रैली में भाग ले सकेंगे साथ ही यहाँ पर ट्रेट्समेन के विभिन पदू पर कुल 203 वेकंसियों को निकाला गया है दोस्तों आपको बता दे कि इस रिलेशन और स्पोर्ट्स भरती को सेना के आर्टी सेंटर नाशिक द्वारा सैनिक परिवार के पुत्र, भाई और शहीद विध्वा के पुत्रों के लिए आयोजित किया जा रहा है और इसके लिए विभाग द्वारा पिछले महीने ही नोटिफिकेशन को भी जारी कर दिया गया था और इस भरती में भाग लेने के लिए योगे उम्मीद्वारों को भरती दिनाक को जल्दी सुभा अपने सारे जरूरी दस्तावेजों के साथ सीधे सेंटर में रिपोर्ट करना होगा दोस्तों ऐसे ही सेंटर भरती को लेकर हर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया